अस्सलाम वालेकुम, welcome to Kharedari.pk। मेरा नाम तैयब है और ये है Redmi 9 की unboxing और हमारे फर्स्ट इंप्रेशंस। दोस्तों, इसकी प्राइस की बात की जाए तो कंपनी ने इसकी रिटेल प्राइस सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपया फिक्स की है। तो अगर आप इस फ़ोन को ख़रीदना चाहते हैं तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, आप हमारी वेबसाइट से जाके ख़रीद सकते हैं। यहाँ पे कलर्स की बात की जाए तो तीन कलर्स में ये फ़ोन आता है, ग्रे कलर है, ग्रीन कलर है और हमारी आज की डिवाइस sunset purple colour है। यहाँ पे कुछ की स्पेक्स की बात की जाए तो चार जी बी रैम के साथ चौंसठ जी बी बिल्ट इन स्टोरेज है। साथ ही साथ आपको बहुत ही पावरफुल चिपसेट मिलता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे मीडियाटेक का हीलियो जी एटी चिपसेट लगाया गया है जो कि बारह नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पे बेस्ड है और ये एक गेमिंग चिपसेट है। तो आज करेंगे हम इसकी unboxing और देखेंगे कि redmi 9 हमें कंसीडर करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। इससे पहले कि हम इसकी unboxing की तरफ चलें, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आपको आपके नोटिफिकेशन बार में मिल सके। आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं, ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, इससे आपके भाई को बहुत सारी मोटिवेशन मिलती है और मैं इस तरह की नई वीडियोस आप लोगों के लिए लेके आता रहता हूँ। तो अब आप लोगों का ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता और हम चलते हैं redmi 9 को अनबॉक्स करने। ओके जी, तो सबसे पहले चलते हैं हम इसके बॉक्स की तरफ, जहां पे आपको सामने वाली साइड पे redmi 9 लिखा मिलेगा। टॉप साइड पे यहाँ पे बारह महीने की ऑफिशियल वारंटी का स्टिकर लगाया गया है, जबकि टॉप पे आपको पीटी अप्रूवल का स्टिकर मिलेगा, यानी कि इस फ़ोन को आपको पीटीए से अप्रूव नहीं करवाना पड़ेगा। नीचे वाली साइड पे जाएं तो यहाँ पे इसकी रैम और रोम मेंशन है, साथ ही साथ कलर मेंशन है और बॉक्स के अंदर जो कंटेंट्स हैं वो मेंशन है। तो जल्दी से खोल के देख लेते हैं हम अपने redmi 9 को और देखते हैं ये देखने में कैसा है। तो सबसे पहले हम इसकी लिड को ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले आपको ये फोल्डर देखने को मिलेगा। इसको खोलते साथ एक सिम इजेक्शन टूल मिलेगा। अंदर वाली साइड पे जाएं तो यहाँ पे आपको कुछ यूज़र मैनुअल्स मिलेंगे। साथ ही साथ बॉक्स में से आपको एक सिलिकॉन केस मिलेगा। नीचे वाली साइड पे डस्ट प्लग्स लगाए गए हैं ताकि आपके फ़ोन में डस्ट नहीं जाए। इसके बाद आपको बॉक्स में से आपका redmi 9 मिलेगा। फ़िलहाल हम रख देते हैं इसको साइड पे और एक नज़र बॉक्स में देख लेते हैं कि इसमें और क्या है। यहाँ पे आपको एक पावर ब्रेक मिलेगा जो कि दस वाट का है और एक सी टाइप चार्जिंग केबल मिलेगी। इसके अलावा इसके बॉक्स में कुछ नहीं है। दोस्तों, redmi 9 में आपको हैंड्स फ्री नहीं मिलती। तो अब चलते हैं हम अपने redmi 9 की तरफ। फ्रंट साइड पे इसके स्टिकर पे कुछ इसके की स्पेक्स मेंशन है। ए आई क्वाड कैमरा मौजूद है तेरह मेगापिक्सल का, साथ ही साथ पाँच हज़ार बीस एम एच की बड़ी बैटरी लगाई गई है। अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है ये फ़ोन। इसके बाद सिक्स पॉइंट फाइव थ्री इंचज़ का फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है, यानी कि आपको यहाँ पर स्क्रीन रेजोल्यूशन टेन एटी पी मिल देखने को मिलेगी। उसके बाद यहाँ पे आपको चिपसेट मीडियाटेक का हीलियो जी एटी मिलता है जो कि एक गेमिंग चिपसेट है। तो जल्दी से हम इसका रैपर उतार लेते हैं और देखते हैं इसकी फर्स्ट लुक कैसी है।
जी हाँ दोस्तों, ये है हमारा redmi 9 और काफ़ी ज़बरदस्त लुक लग रही है इसकी। Sunset purple कलर है जिसको हमने अनबॉक्स किया है। बैक साइड पे आपको क्वाड कैमरा सेटअप मिलता है, साथ ही साथ आपको फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है और आपको एक फ्लैश लाइट मिलती है। यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी की बात की जाए तो बैक साइड आपको प्लास्टिक की मिलती है, जबकि फ्रेम भी आपको प्लास्टिक का मिलेगा। राइट साइड पर आपको पावर बटन, साथ ही साथ वॉल्यूम रॉकर्स मिलेंगे। टॉप पर जाएँ तो यहाँ पर आपको नॉइज़ कैंसलेशन माइक और I R blaster मिलता है, जिससे आप अपने टीवी वगैरह को कंट्रोल कर सकते हैं। लेफ्ट साइड पर जाएँ तो यहाँ पे इसका सिम ट्रे है। नीचे वाले साइड पे aux jack, speaker grills, mic और सी टाइप कनेक्टिविटी के लिए पोर्ट है। तो जल्दी से खोल के देख लेते हैं हम इसके सिम ट्रे के किस तरह के सिम्स को सपोर्ट करता है ये फ़ोन। जी हाँ दोस्तों, एक वक्त में दो सिम्स, साथ में मेमोरी कार्ड को भी यूज़ कर सकते हैं आप, यानी कि इसमें डेडिकेटेड स्लॉट दी गई है। तो अब चला के देख लेते हैं हम अपने फ़ोन को और देखते हैं redmi 9 चलने में कैसा है। जी हाँ दोस्तों, हमारा फ़ोन यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। मैं इसको सेटअप करके आपके साथ दोबारा मिलता हूँ। जी हाँ दोस्तों, हमारा फ़ोन यहाँ पे एक्टिवेट हो चुका है। तो सबसे पहले मैं इसके डिस्प्ले की बात कर लूँ। 6.53 इंचज़ का आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले लगाया गया है, जहाँ पे आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशो 83.2% मिलती है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे बेजल्स को काफ़ी थिन किया गया है, चिन थोड़ी सी मोटी रखी गई है, लेकिन ओवरऑल डिस्प्ले की लुक काफ़ी ज़बरदस्त आ रही है। यहाँ पे स्क्रीन रेजोल्यूशन की बात करूँ तो ten eighty by twenty three forty का मिलता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिलता है, जो कि मेरा नहीं ख्याल कि इस प्राइस रेंज में किसी भी फ़ोन में आपको मिलता है। ज़्यादातर फ़ोन्स इस प्राइस रेंज के आपको सेवन ट्वेंटी पी का डिस्प्ले देते हैं। यहाँ पे पीपीआई डेंसिटी की बात करूँ तो 395 है, जबकि ब्राइटनेस निट्स आपको 400 मिलते हैं। प्रोटेक्शन की बात की जाए तो फ्रंट साइड पे आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन मिलती है और अच्छी खबर यह है कि यहाँ पे प्री अप्लाइड स्क्रीन प्रोटेक्टर लगाया गया कंपनी की तरफ से। तो ओवरऑल डिस्प्ले की बात करूँ तो मुझे काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है। तो आगे चल के हम इसके प्लेटफॉर्म की बात कर लेते हैं। तो redmi 9 में आउट ऑफ बॉक्स आपको एंड्रॉयड 10.0 की सपोर्ट मिलेगी, जो कि xiaomi के अपने MIUI Global 11 के साथ आता है। कुछ इंटरनल स्पेक्स की बात की जाए तो चार जी बी रैम के साथ चौंसठ G B built in storage है। यहाँ पे चिपसेट की बात की जाए तो मीडियाटेक का हीलियो जी एटी चिपसेट लगाया गया है, जो कि बारह नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पर बेस्ड है और ये गेमिंग चिपसेट है। जी पी यू की बात की जाए तो यहाँ पे माली जी फिफ्टी टू का जी पी यू लगाया गया है, जो कि आपके गेमिंग एक्सपीरियंस को काफ़ी स्मूथ बनाएगा। तो ओवरऑल ये फ़ोन गेमिंग के लिए काफ़ी परफेक्ट होने वाला है, लेकिन इसका टेस्ट करेंगे हम बाद में। इसके बाद बात कर लेते हैं हम इसके सिक्योरिटी फीचर्स की। तो redmi 9 में आपको फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट दोनों की सपोर्ट मिलती है। मैंने इसको इसमें फेस को भी अनरोल कर लिया है और फिंगरप्रिंट को भी अनरोल कर लिया है। चेक करते हैं कैसी स्पीड निकल के सामने आती है। सबसे पहले टेस्ट कर लेते हैं फिंगरप्रिंट का, और यहाँ पे स्पीड काफ़ी ज़बरदस्त मुझे लग रही है। फ़ौरन से डिटेक्ट कर रहा है और आपके फ़ोन को अनलॉक कर रहा है। काफ़ी ज़बरदस्त स्पीड लग रही है मुझे यहाँ पे फिंगरप्रिंट की। इसके बाद बात कर लेते हैं हम फेस अनलॉक की, और फेस अनलॉक की स्पीड तो बहुत कमाल है और फ़ौरन से डिटेक्ट कर रहा है और फ़ौरन से अनलॉक कर रहा है। काफ़ी ज़बरदस्त लग रही है स्पीड मुझे यहाँ पे फेस अनलॉक की। ओवरऑल redmi 9 में फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट दोनों की सपोर्ट काफ़ी कमाल है और यहाँ पे जो इसका चिपसेट है वो बहुत ज़ालिम है।
तो दोस्तों आगे चल के हम इसके कैमरास की बात कर लेते हैं। Redmi 9 में फ्रंट पे आपको 8 मेगापिक्सल्स का सेल्फी शूटर मिलेगा जो कि इस डॉट नॉच में है, जबकि बैक साइड पे आपको क्वाड कैमरा सेटअप मिलेगा। मेन सेंसर 13 मेगापिक्सल्स का लगाया गया है, जबकि अल्ट्रा वाइड लेंस 8 मेगापिक्सल्स का है। यहाँ पे मैक्रो शॉट्स के लिए लेंस 5 मेगापिक्सल्स का लगाया गया है, जबकि डेप्थ सेंसर 2 मेगापिक्सल्स का लगाया गया है। साथ ही साथ आपको एलईडी फ्लैश लाइट मिलेगी। खोल के देख लेते हैं इसके कैमरा को और देखते हैं कौन कौन से मॉड्स अवेलेबल हैं। दोस्तों यहाँ पे slow mo, short videos, videos, photos, portrait, pro mode, जिसमें मैनुअली सेटिंग करके आप बहुत सारी कमाल पिक्चर्स ले सकते हैं। वीडियोस की बात करूं तो यहाँ पे 1080p पे आप वीडियोस को रिकॉर्ड कर सकते हैं फ्रंट और बैक दोनों ही कैमरा से 30 फ्रेम पर सेकंड पे मैक्सिमम। यहाँ पे जूम की बात करूँ तो मैक्सिमम जूम आप 6x तक कर सकते हैं वीडियोस में, जबकि फ़ोटोज़ की बात करूँ तो यहाँ पे आप अल्ट्रा वाइड लेंस भी चूज़ कर सकते हैं। पोर्ट्रेट में जाके काफ़ी ज़बरदस्त बुके इफेक्ट में पिक्चर्स ले सकते हैं। कुछ यहाँ पे पिक्चर्स ली हैं, ये इसका मैक्रो शॉट से एक पिक्चर ली है और आप देख सकते हैं काफ़ी ज़बरदस्त डिटेल प्रोवाइड कर रहा है और काफ़ी क्लीन पिक्चर दे रहा है। इसके बाद नेक्स्ट पिक्चर की तरफ चलूँ तो ये इसके बैक कैमरा से ली गई है एक पोर्ट्रेट इफेक्ट में और यहाँ पे बैकग्राउंड को काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से ब्लर कर रहा है। उसके बाद नेक्स्ट पिक्चर में चलें तो ये हमने इसके फ्रंट कैमरा से एक पोर्ट्रेट इफेक्ट में पिक्चर ली है और यहाँ पे टू गुड पिक्चर आई है। यहाँ पे बताता चलूँ सिर्फ आठ मेगा पिक्सल्स का फ्रंट कैमरा है, लेकिन यहाँ पे पिक्चर क्वालिटी मुझे काफ़ी ज़बरदस्त लग रही है। ये एक नॉर्मल शॉट ली गई है और यहाँ पे भी डिटेल काफ़ी ज़बरदस्त प्रोवाइड कर रहा है और यहाँ पे मुझे पिक्चर्स का रिजल्ट काफ़ी बेहतरीन लग रहा है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं हम इसकी बैटरी की। Redmi 9 में आपको 5020 एम एच की बड़ी बैटरी मिलती है, साथ ही साथ आपको 18 वाट की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट मिलती है। बॉक्स में से 10 वाट का चार्जर निकलेगा, लेकिन आप मार्केट से 18 वाट का चार्जर ले सकते हैं और ये उस पर फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करेगा। इसके बाद Redmi 9 से आप रिवर्स चार्जिंग भी कर सकते हैं, यानी कि किसी दूसरे फ़ोन को भी आप चार्ज कर सकते हैं, जो कि एक काफ़ी कमाल फीचर है। ओवरऑल फ़ोन के लुक की बात करूं तो मुझे काफ़ी ज़बरदस्त लगा है और फ़ोन का वेट यहां पे 198 ग्राम्स रखा गया है। फ़ोन में थोड़ा सा वज़न है जो कि इस फ़ोन को प्रीमियम फील देता है।
तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको Redmi 9 मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर मैं अपनी बात करूं तो मुझे ये डिवाइस बहुत ज़बरदस्त लगी है, क्योंकि इस प्राइस रेंज में मोस्टली डिवाइसेस में आपको 720p का डिस्प्ले मिलता है, लेकिन यहाँ पे आपको फुल एच डी डिस्प्ले मिल रहा है, यानी कि 1080p का डिस्प्ले मिल रहा है। साथ ही साथ आपको बहुत ही पावरफुल चिपसेट मिल रहा है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे मीडियाटेक का हीलियो जी एटी चिपसेट लगाया गया है, जो कि एक गेमिंग चिपसेट है और आपके गेमिंग एक्सपीरियंस को काफ़ी एनहांस करेगा। बाकी इसका फुल रिव्यू और इसका गेमिंग टेस्ट अगर आप बहुत ज़्यादा कमेंट करेंगे तो वो मैं चैनल पे अलग से अपलोड कर दूंगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो इसको प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगली वीडियो तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।